Hello students, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ यहाँ पे अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स की lesson plan को क्लास टेंथ के लिए। तो कंप्लीट वीडियो देखिएगा, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसी वीडियो अगर आप लोग हर दिन देखना चाहते हैं, पाठ्य योजना की वीडियोज़ यहाँ पे मैं हर दिन यहाँ पे अपलोड करता हूँ, अक्सर अपलोड करता रहता हूँ। साथ ही में आप लोगों को मैं माइक्रो टीचिंग के से रिलेटेड कंटेंट अपलोड करता हूँ सभी कौशलों के ऊपर। नेक्स्ट आपको यहाँ पे बीटीसी की क्लासेस दी जाती हैं बिल्कुल फ्री में, और बीएड की क्लासेस भी आपको बिल्कुल फ्री में यहाँ पे प्रोवाइड की जाती हैं, और साथ ही साथ आपको सीटेट के क्वेश्चंस भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो इतनी सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री में आपको प्रोवाइड की जा रही हैं, तो आपका भी काम कर बनता है कि आप अपना लाभ उठाइए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ के। बिल्कुल फ्री है। इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell icon दबा के रखिए। चलिए देर नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और हाँ, आप लोगों को अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल पर जाइएगा, वहाँ से जाके इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले जिस पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके बीचों बीच इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिखना होता है। नेक्स्ट आपको विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाते हैं। जहाँ भी आप पढ़ रहे हैं उसका नाम नहीं लिखना होता है, आप जो जब दूसरे कॉलेज में भेजे जाते हैं उस कॉलेज का नाम लिखना होता है। इस तरीके से बॉक्स बना के आपको दिनांक लिखना है, यानी कि डेट डालनी है। कक्षा दसवीं है, वर्ग अ है, आपका जो वर्ग होगा सेक्शन होगा कक्षा दस का वो लिखिएगा। विषय अर्थशास्त्र का है, उप विषय इसमें कुछ नहीं है आपका। कालांश दूसरा है, आपका जो कालांश होगा वो लिखिएगा। कालांश का मतलब होता है पीरियड की नंबरिंग करनी होती है, जिस पीरियड में आप जाएंगे उसकी नंबरिंग करिएगा। पहले में गए तो पहला लिखिएगा, दूसरे में गए दूसरा लिखिएगा। समय अवधि है पैंतीस मिनट का, यानी कि आपको पैंतीस मिनट की क्लास दी जा रही है। उसके बाद आज का जो हमारा प्रकरण है वो है मूल्य विभेद, ठीक है। नेक्स्ट आपका पहला हेडिंग आता है अब सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत आपका जो टॉपिक होता है, आपका जो विषय होता है, जैसे हमारा आज का विषय क्या है, इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स विषय पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं उसके बारे में कम से कम चार से पाँच पॉइंट, मैक्सिमम आठ से दस पॉइंट लिखना होता है। तो फर्स्ट पॉइंट लिखा गया है छात्रों में तार्किक एवं मानसिक शक्तियों का विकास करना। सेकंड पॉइंट लिखा गया है छात्रों में अर्थशास्त्र के प्रति, प्रति रुचि उत्पन्न करना। थर्ड पॉइंट लिखा गया है छात्रों में दैनिक जीवन संबंधी समस्याओं को हल करने के लिए वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। फोर्थ पॉइंट लिखा गया छात्रों में अर्थशास्त्र के प्रति प्रेम जागृत करना। और पांचवा पॉइंट है छात्रों में अर्थशास्त्र के सौंदर्यात्मक महत्व को विकसित करना। इसके बाद आपकी हेडिंग आती है विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हेडिंग के अंतर्गत आपका जो टॉपिक होता है, जैसे हमारा आज का टॉपिक है मूल्य विभेद। इस टॉपिक को पढ़ाने के बाद बच्चों को आप क्या सिखाना चाहते हैं, उनके अंदर किस प्रकार के ज्ञान का विकास करना चाहते हैं, उसके बारे में कम से कम दो से तीन पॉइंट, मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। तो पहला पॉइंट देखिए लिखा गया ज्ञानात्मक उद्देश्य, छात्र मूल्य विभेद का अर्थ बता सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र मूल्य विभेद की परिभाषा बता सकेंगे। दूसरा पॉइंट है यहाँ पे अवबोधात्मक उद्देश्य, छात्र मूल्य विभेद क्या है स्पष्ट कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र मूल्य विभेद के प्रकारों को बता सकेंगे, ठीक है। इसके बाद तीसरा पॉइंट आता है यहाँ पे आपका अनुप्रयोगात्मक उद्देश्य, छात्र मूल्य विभेद के विषय में जानकारी का प्रयोग कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है छात्र मूल्य विभेद को उदाहरण के द्वारा बता सकेंगे। इसके बाद आपका नेक्स्ट हेडिंग आता है शिक्षण सहायक सामग्री।
शिक्षण सहायक सामग्री के अंतर्गत आपका जो शिक्षण कार्य करते समय पैंतीस मिनट की क्लास अगर आपको दी गई है तो उसके दौरान जिन भी सामग्रियों की आप सहायता लेंगे शिक्षण कार्य के लिए, उन सभी को यहाँ पे लिख सकते हैं। तो देखिए लिखा गया मूल्य विभेद को चित्र के माध्यम से दर्शाता चार्ट, मूल्य विभेद का चार्ट बना के ले जाइएगा। इसके अलावा आप जो जनरल इक्विपमेंट्स यूज करते हैं, जैसे चौक हो गया, ठीक है, चौक हो गया आपका, डस्टर हो गया यानी कि उसको हिंदी में झाड़न कहते हैं, रोलिंग बोर्ड हो गया, लपेट सैम्पर्ट, और पॉइंटर हो गया आपका संकेतक, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग आपका है यहाँ पे पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में लिखा गया छात्र व्यापार, व्यापारी तथा विक्रय के संबंध में सामान्य जानकारी रखते हैं। अब lesson plan का सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग आता है जिसको कहते हैं प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि होता है क्योंकि इसमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, जैसे बच्चों के पूर्व ज्ञान पर आधारित प्रश्न होने चाहिए, प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी कि पहले प्रश्न का जो उत्तर आया, ठीक है, उसे दूसरा प्रश्न बना, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर है उसे तीसरा प्रश्न बना, तीसरे प्रश्न का जो उत्तर है उसे चौथा प्रश्न बना, इस तरीके से क्रमबद्धता होनी चाहिए। और कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना टॉपिक निकलवाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न पूछा गया है, तीन कॉलम बना लिया आप, क्रम संख्या छात्राध्यापक क्रिया और छात्र छात्र क्रिया, लड़कियाँ तो छात्राध्यापिका हो जाएगा, छात्राध्यापिका क्रियाएँ। पहला प्रश्न है लाभ कमाने के उद्देश्य से किए गए कार्य को क्या कहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे उसको व्यापार कहते हैं। दूसरा प्रश्न है व्यापार कौन करता है, बच्चे बोलेंगे व्यापारी। तीसरा प्रश्न व्यापारी अधिक लाभ कैसे कमाता है, बच्चे बोलेंगे अधिक से अधिक वस्तुओं को बेचकर। फिर चौथा प्रश्न है व्यापारी बाजार में अधिक से अधिक वस्तुओं को कैसे बेच सकता है, तो बच्चे बोलेंगे मूल्य विभेद के द्वारा। और पांचवा प्रश्न है मूल्य विभेद से आप क्या समझते हैं, बच्चे नहीं बता पाएंगे डिटेल में, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा, मौन हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे समस्यात्मक प्रश्न होगा, आप सभी को पता है कि तुरंत उद्देश्य कथन बोलना होता है। उद्देश्य कथन में देखिए यहाँ पे बोला गया है विद्यार्थियों आज हम मूल्य विभेद के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। अब बच्चों को पता चल गया है कि उनको आप मूल्य विभेद चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं, पढ़ा रहे हैं तो उस चैप्टर को पढ़ाना स्टार्ट कर, कर दीजिए। प्रस्तुति का हेडिंग डालिए, इसको चार कॉलम में डिवाइड कर दीजिए। शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रियाएं, छात्र क्रियाएं, सैम्पल सार। पहला शिक्षण बिंदु है मूल्य की मूल्य विभेद के का अर्थ। विकासात्मक प्रश्न है, मूल्य विभेद से आप क्या समझते हैं, बच्चे नहीं बता पाएंगे, इसका स्पष्टीकरण देंगे। मूल्य विभेद अंग्रेजी भाषा के प्राइस डिस्क्रिमिनेशन शब्द का हिंदी रूपांतरण है। मूल्य विभेद को दो शब्दों से मिलकर बना है, मूल्य धन विभेद, जहाँ मूल्य से आशय किसी वस्तु की कीमत से है तथा विभेद से आशय अंतर से है। अर्थात मूल्य विभेद का शाब्दिक अर्थ किसी वस्तु की, अभी आगे दिखाता हूँ, इसके आगे देखिए लिख लीजिए, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। और यहाँ पे सैंपल वाले कॉलम में ब्लैक चार्ट पेपर चिपका दीजिएगा, उसमें जो अभी आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से बताया उसको यहाँ पे सारे पॉइंट नहीं लिखने होते, जो इंपॉर्टेंट है उसको वहाँ पे लिख दीजिए। वस्तुओं की कीमत में पाए जाने वाला अंतर है। इस प्रकार जब एक ही उत्पाद एक द्वारा उत्पादक द्वारा एक ही वस्तु को भिन्न भिन्न क्रेताओं को भिन्न भिन्न कीमतों पर बेचा जाता है तो उसे मूल्य विभेद कहते हैं। यह एकाधिकार बाजार में ही संभव है, यानी कि जहाँ पे एकाधिकार बाजार है, जहाँ पे कोई बेचने वाला सिर्फ एक है, वहीं पे संभव होगा कि वो अलग अलग दाम लगा के बेचेगा।
क्योंकि वहाँ पूरे बाजार में एक अकेला विक्रेता होता है और वस्तु का कोई स्थान यहाँ पे स्थानापन्न नहीं होता, जैसा कोई यानी कि उसका कोई ऑप्शन नहीं होता। जैसे कोई कपड़े का व्यापारी एक बाज़ार में जहाँ उसके कपड़े की मांग ज़्यादा है वहाँ उसे ऊँचे उसे महंगा बेचता है तथा दूसरे बाज़ार में जहाँ उसकी मांग कम है या प्रतिस्पर्धा है वहाँ उसका मूल्य कम कर रखता है। इस प्रकार मूल्य विभेद वह स्थिति है जिसमें कोई वस्तु विभिन्न खरीदारों को विभिन्न कीमतों पर बेची जाती है। इसे कीम कीमत विभेद भी कहते हैं। मूल्य विभेद के अंतर्गत निम्नलिखित तीन प्रकार की श्रेणियाँ आती हैं। यहाँ पर भी देख रहे हैं, यहाँ पे मूल्य विभेद का मतलब वस्तुओं के बीच में अंतर को मूल्य विभेद कहते हैं, ये लिख लीजिए। तीनों श्रेणियाँ देखिए अब क्या क्या हैं। प्रथम श्रेणी मूल्य विभेद, इसके अंतर्गत एकाधिकार प्रत्येक उपभोक्ता से उसकी संपूर्ण बचत को खींच लेता है। द्वितीय मूल्य विभेद में क्या है, इसके अंतर्गत एकाधिकार उपभोक्ता की संपूर्ण बचत को नहीं परंतु उसका एक हिस्सा प्राप्त कर लेता है, जैसे रेलवे में स्लीपर क्लास, एसी क्लास। तीसरा है तृतीय मूल्य विभेद में, इसके अंतर्गत एकाधिकार मांग की लोच के आधार पर कीमत वसूल करता है। जहां मांग लोच अधिक लोचदार होगी वहां कीमत कम होगी, जहां लोच कम लोचदार होगी वहां अधिक कीमत वसूला जाएगा। अब यहाँ पे प्रोफेसर स्टिंगलर के अनुसार इसकी परिभाषा, समान वस्तु के लिए दो या दो से अधिक मूल्य प्राप्त करने को मूल्य विभेद कहते हैं। श्रीमती जॉन रॉबिन्सन के अनुसार क्या परिभाषा है, उत्पादक द्वारा उत्पादित उत्पादित एक ही वस्तु को भिन्न भिन्न क्रेताओं को भिन्न भिन्न कीमतों पर बेचने की क्रिया को मूल्य विभेद कहते हैं। नेक्स्ट इसके बाद आता है बोध प्रश्न। बोध प्रश्न देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न पूछा गया है मूल्य विभेद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। और बोध प्रश्न का मतलब ये होता है कि जो आपने अभी पढ़ाया है जितना पैरा, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट आपको ये क्लियर करना है कि बच्चों को कुछ समझ में आया कि नहीं आया, तो उससे कुछ प्रश्न पूछ लीजिए, बच्चे उसका आंसर देंगे तो मतलब कि उनको सारी चीज़ें समझ में आ गई हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है मूल्य विभेद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं, बच्चे बोलेंगे मूल्य विभेद को अंग्रेजी में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन कहते हैं। दूसरा प्रश्न है मूल्य विभेद किसे कहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे जब एक वस्तु एक उत्पादक द्वारा एक ही वस्तु को भिन्न भिन्न क्रेताओं को भिन्न भिन्न कीमतों पर वस्तुएं बेची जाती है तो उसे मूल्य विभेद कहते हैं। दूसरा शिक्षण बिंदु है मूल्य विभेद के प्रकार। तो आप प्रकार पूछ लीजिए, विकासात्मक प्रश्न बच्चे नहीं बता पाएंगे, मान लिखिए, स्पष्टीकरण फिर से दीजिए। मूल्य विभेद मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। पहला व्यक्तिगत मूल्य विभेद, इसके अंतर्गत जब भिन्न भिन्न व्यक्तियों से एक ही वस्तु के लिए अलग अलग कीमतें वसूली जाती हैं, जैसे वकील द्वारा अमीरों से अधिक फीस ली जाती है और गरीबों से कम फीस ली जाती है। दूसरा स्थान मूल्य विभेद, जब भिन्न भिन्न बाजारों में एक ही वस्तु की भिन्न भिन्न कीमतें वसूली जाती हैं उसे स्थान मूल्य विभेद कहते हैं, जैसे घरेलू बाजार में वस्तु की कीमत अधिक तथा विदेशी बाजार में वस्तु की कीमत कम, क्योंकि विदेशों में कंपटीशन होगा, अपने देश में कम कंपटीशन होगा। तीसरा व्यवसायिक मूल्य विभेद, जब भिन्न भिन्न व्यवसायियों से वस्तु की भिन्न भिन्न कीमत वसूली जाए तो उसे व्यवसाय मूल्य विभेद कहते हैं। यहाँ पे तीनों मूल्य विभेद के बारे में बता दीजिए, प्रकारों के बारे में, व्यक्तिगत मूल्य विभेद, स्थान मूल्य विभेद और व्यवसाय मूल्य विभेद।
बहुत प्रश्न है, मूल मूल्य विभेद कितने प्रकार का होता है? बच्चे लेंगे तीन प्रकार के, व्यक्तिगत मूल्य विभेद, स्थान मूल्य विभेद और व्यवसाय मूल्य विभेद। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, व्यक्तिगत मूल्य विभेद किसे कहते हैं? बच्चे बोलेंगे जब भिन्न भिन्न व्यक्तियों से एक ही वस्तु के लिए भिन्न भिन्न कीमतें वसूली जाती है तो उसे व्यक्तिगत मूल्य विभेद कहते हैं। नेक्स्ट आपका शिक्षण बिंदु है मूल्य विभेद की एक विशेषता, विशेष दशा। यहाँ पे राशिपातन से आप क्या समझते हैं? बच्चे नहीं बता पाएंगे, राशिपातन हो सकता है आपको भी ना पता हो। राशिपातन को अंग्रेजी के भाषा में डंपिंग कहा जाता है, अब शायद आपको समझ में आ गया हो। शब्द का हिंदी रूपांतरण है, मूल्य विभेद की एक विशेष दशा है राशिपातन कहलाती है, जिसमें उत्पादक घरेलू बाजार में एकाधिकार होने के कारण वस्तु की ऊंची कीमत प्राप्त करता है, किंतु विदेशी बाजार में पूर्ण प्रतियोगिता का सामना करते हुए एकाधिकार उसी वस्तु को कम कीमत पर बेचता है। कभी-कभी एकाधिकारी विदेशी बाजार पर अधिक अधिकार करने के लिए वस्तुओं को विदेशी बाजार में हानि पर भी बेच देता है और विदेशी व्यापार का यह घाटा एकाधिकार घरेलू बाजार में ऊंची कीमत वसूल करके पूरा करता है। इस प्रकार राजपातन में एकाधिकारी कम कीमत पर वस्तु को विदेशी बाजार में भर देता है। दूसरे शब्दों में राजपातन का उद्देश्य यह है कि उत्पादक विदेश, विदेशी बाजार प्रतियोगिता का सामना कर सके तथा विदेशों में अब कम कीमत पर वस्तु बेचकर विदेशी बाजार पर अधिकार प्राप्त कर सके। जैसे चीन और वियतनाम करते हैं, कम कीमत पर यहाँ वस्तुओं को बेच देंगे और अपने देश में ज़्यादा महंगे पे वही बेचेंगे, तो यहाँ का जो कंपटीशन है, इंडिया की जो कंपनियाँ हैं उनको वो का दाम घटाने पड़ते हैं, जिससे इनको घाटा होता है। ठीक है, नेक्स्ट आप आगे अगर बढ़ा जाए तो यहाँ पे फिर से बहुत प्रश्न आता है। बहुत प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न है राशिपातन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? बच्चों बोलेंगे राशिपातन को अंग्रेजी में डंपिंग कहते हैं। दूसरा प्रश्न प्रश्न है राशिपातन किसे कहते हैं? बच्चे बोलेंगे एक जब एक अधिकारी एक के द्वारा वस्तु की कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कम की जाती है तथा उस घाटे की पूर्ति करने के लिए घरेलू घरेलू बाजार में वस्तुओं को महंगे महंगा करके बेचा जाता है तो उसे राशिपतन कहते हैं। अब यहाँ पे प्रस्तुतिकरण समाप्त होता है, आपका आता है श्यामपट्ट सारांश। श्यामपट्ट सारांश में जो आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ा है उसमें से जो भी इंपॉर्टेंट होगा उसको श्यामपट्ट में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया पहला पॉइंट, जब एक उत्पादक द्वारा एक ही वस्तु को भिन्न भिन्न क्रेताओं को भिन्न भिन्न कीमत पर बेचा जाता है तो उसे उसकी उनके बीच कीमत के अंतर को मूल्य विभेद कहते हैं। दूसरा प्रश्न है मूल्य विभेद तीन प्रकार के होते हैं, पहला व्यक्तिगत मूल्य विभेद, दूसरा स्थान मूल्य विभेद, तीसरा व्यवसाय मूल्य विभेद। तीसरा यहाँ पे पॉइंट लिखा गया मूल्य विभेद की एक विशेष दशा राजपतन कहलाती है, जिसमें विदेशी बाजार की में वस्तुओं की कीमत कम और घरेलू बाजार में अधिक होती है। कक्ष निरीक्षण कार्य है, छात्राध्यापक जो है या फिर छात्राध्यापिका है कक्षा कार्य करते हुए छात्रों का निरीक्षण करेंगे तथा उनकी व्यक्तिगत व सामूहिक कठिनाइयों का निवारण करेंगे। मूल्यांकन प्रश्न है, पहला मूल्यांकन प्रश्न है मूल्य विभेद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। दूसरा प्रश्न है मूल्य विभेद किसे कहते हैं। तीसरा प्रश्न है मूल्य विभेद कितने प्रकार के होते हैं। चौथा प्रश्न है व्यक्तिगत मूल्य विभेद किसे कहते हैं। पांचवा प्रश्न है राजपातन को अंग्रेजी में क्या कहते हैं। छठवां प्रश्न है राजपातन किसे कहते हैं। लास्ट हेडिंग आता है यहाँ पे lesson plan का गृह कार्य यानी कि होमवर्क। इसमें दो बच्चों को घर से करके लाने के लिए प्रश्न दिया जाता है। इसमें दो प्रश्न दिया गया। पहला प्रश्न है मूल्य विभेद किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं, संक्षिप्त विवेचना कीजिए। दूसरा प्रश्न है राशिपातन किसे कहते हैं, विवेचना कीजिए। तो ये कंप्लीट lesson plan हो गया आपका कंप्लीट। आशा यही करता हूँ कि आप लोगों को इससे लाभ जरूर मिला होगा। लाभ मिला तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ अगर चाहिए तो Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और ऐसी वीडियो अगर आप लोग डेली बेसिस पे देखना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ सकते हैं, बिल्कुल फ्री। ऐसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ Bell icon दबा के रखिए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।